आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो G 20 होने वाली है, वासुदैव कुटुंबकम, one earth one world one future, one family one future, ये थीम है। 8 से 11 सितंबर को G 20 होगी। ट्रेन्स पूरी बदल गई हैं। अभी मैंने लेक्चर लिया था, लिस्ट देख लीजिएगा अगर आप तेजस से जा रहे हैं किसी, क्योंकि 300 ट्रेन्स के पूरे शेड्यूल बदल गए हैं। दिल्ली को एकदम आप समझ लीजिए कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता, और ऐसा लग रहा है कि त्यौहार है। जयशंकर ने यही बोला कि त्यौहार की तरह है G 20। हम त्यौहार, G 20 लीडर्स आ रहे हैं, 200 से ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, 29 राज्यों में हुई हैं, और इसकी शुरुआत जो है पूरे साल भर चला है G 20, ठीक है। और लीडर्स का जो स्वागत है वो डांस से, फूल मालाओं से किया जा रहा है। भारत अपनी मेहमान नवाजी में ना पूरी दुनिया में फेमस है, आपको पता है ना। हम अतिथि देवो भव, मेहमान को भगवान समझते हैं, तो वैसे ही ट्रीट होता है, समझ रहे हो। तो सब बहुत ज़्यादा खुश भी होते हैं, आपको पता है। जितने भी वर्ल्ड लीडर्स हैं वो सब खुद ही चाहते हैं कि भाई अच्छा ही है इंडिया में मीटिंग हो। चाइना शी जिनपिंग नहीं आ रहा है, खैर चाइना आ रहा है, ली कियांग आ रहा है जो कि प्रीमियर है, मतलब प्रधानमंत्री हैं। और व्लादिमीर पुतिन नहीं आ रहा है। व्लादिमीर पुतिन तो अच्छे दोस्त हैं, बट कोई बात नहीं। बाकी सारे के सारे वर्ल्ड लीडर्स, सबके प्रेसिडेंट जो बाइडन भी आ रहे हैं, बहुत बड़ी बात है ये। ऋषि सुनाक आ रहे हैं, जस्टिन ट्रूडो आ रहे हैं। तो अगर आप बात करते हो तो ये है G 20। लेकिन उससे पहले दोस्तों हम बात करेंगे अपने आंसर राइटिंग कोर्स की। देखिए अब बहुत कम वक्त है क्योंकि कल अब हम फाइनली बैच को बंद कर देंगे। चार सौ नब्बे का कोर्स है, बच्चे इतने खुश हैं। हमारी जो पैसी पहली आंसर राइटिंग हुई थी, मतलब they are like कि सर कैसे हो सकता है इतना शानदार क्वालिटी। भाई क्वालिटी मतलब पूरे मार्केट में जितना हम कर रहे हैं और जितने तगड़े तरीके से हम रिस्पॉन्स दे रहे हैं, एक को प्रॉब्लम आती है विद इन टेन मिनट्स रिस्पॉन्स आता है। कभी कभार हो जाता है कि थोड़ा बहुत लेट हो जाए, लेकिन हम बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। मार्केट में यही कोर्स दस से पंद्रह हज़ार का है, लेकिन यहाँ पे आपको ये कोर्स सिर्फ चार सौ नब्बे का मिलेगा। तो फटाक से कोर्स को अवेल करिए, आंसर राइटिंग कोर्स। ओके, तो हम यहाँ पे थे भाई, तो ये आप देख सकते हो इसमें स्पेन जो है, स्पेन is ये मेंबर नहीं है बट ये गेस्ट है, परमानेंट गेस्ट। तो ये पूरा 80% जीडीपी का। तो अभी क्या था कि पहले अगर हम बात करते हैं एक जी सेवन था, है ना, बाद में उसको एक्सपैंड किया गया कि भारत और चाइना को क्यों नहीं लेके आ रहे हो। तो अभी ये पूरा का पूरा G 20 है। बहुत ज्यादा जरूरी है भारत के लिए। क्यों जरूरी है भारत के लिए? देखिए हमको पता है कि अभी हम हमारी सिचुएशन जैसे ब्रिक्स की बात करें तो चाइना से बहुत अच्छी नहीं है। क्वाड एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें अभी उतना ध्यान फिलहाल नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। रशिया से हम तेल खरीद रहे हैं तो यूरोप को मिर्ची लग रही है।
चाइना और सऊदी अरब और ईरान के रिश्ते जो हैं वो बदल रहे हैं, यानी कि चाइना एंटी वेस्ट अलायंस जो है ना वो कर रहा है, जो कि भारत को चुभेगा। हमारे पास क्या विकल्प है? हमारे पास वासुदेव कुटुंबकम का विकल्प है कि हम पूरी दुनिया को जोड़ें। तो पूरी दुनिया को 2008 में, 2008 में बीजिंग ओलंपिक्स हुए थे और तब से चाइना को एक नई पहचान मिली है। भारत G 20 वही पहचान दे सकता है, स्पेशली जब कश्मीर मुद्दा आपको पता ही है काफी गर्मा गर्म अभी भी है, कुछ देश जो है ना सपोर्ट कर रहे हैं अभी भी। तो इसीलिए इस हिसाब से G 20 भारत के लिए बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि पूरी दुनिया आपके पास आ रही है, दुनिया के 80% आपके पास आ रहा है, समझ रहे हो। बहुत कुछ आप दिखा सकते हैं, नया मार्केट। अब जैसे Bharat MDB multilateral development bank, इस पे बहुत ज्यादा फोकस करने वाला है, ठीक है, इस पे भयानक फोकस रहने वाला है। एस जयशंकर और बाकी जितने भी सब यही कह रहे हैं, और जो हमारे कौन है वो नाम भूल गया मैं उनका, ठीक है, भारत के बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट, मतलब एक तरीके से ये जो बैंक होगा है ना, कैपिटल एडिक्वेसी फ्रेमवर्क करेगा ये प्रॉपर तरीके से। ये मल्टीलेटरल बैंक इसीलिए ही होते हैं ना कि अब जैसे क्लाइमेट चेंज की बात है, क्लाइमेट चेंज के लिए आपको अरबों डॉलर चाहिए, तो ये बैंक मदद करेंगे। भारत ने क्लाइमेट चेंज की बात करें, टेक्नोलॉजी की बात करें, फाइनेंस की बात करें, भारत ने बहुत सारे आइडियाज दिए, हालांकि उसको चाइना ने नकारे। चाइना ने कुछ भी यहाँ पे आप समझिए कि भारत की तरफ से एक्सेप्ट नहीं किया है, समझ रहे हो। तो एमडीबी को रिफॉर्म करने का, जो मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक है उनको रिफॉर्म करने का कि किस तरीके से जरूरतमंदों तक म-, मदद पहुंचाई जाए, ये जरूरी है, ये भारत करेगा। अफ्रीकन यूनियन, 54 देश हैं, इनका रिप्रेजेंटेशन साउथ अफ्रीका को छोड़ के कोई है ही नहीं, ठीक है। तो ये देश भाई इन्होंने क्या बिगाड़ा है? अब देखिए भारत के लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यही अफ्रीका को भारत बोलेगा कि जिस तरीके से स्पेन परमानेंट गेस्ट है, आप इसको भी परमानेंट गेस्ट बनाइए, अफ्रीकन यूनियन को परमानेंट गेस्ट बनाइए। ये भारत के पास एक बहुत बड़ा मौका है, समझ रहे हो। उसके बाद टूरिज्म तो है ही है, सबसे बड़ी बात कि बहुत अच्छा मौका है कि हम अपने टूरिज्म को शोकेस करें कि भारत जो है एज अ टूरिस्ट कंट्री सबसे ज्यादा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, मतलब भारत में नहीं बट हाँ आप समझिए कि 40 के करीब भारत में है, चौथे नंबर पे आता है, देख लीजिएगा, थोड़ा चेक कर लीजिएगा, सबसे ज्यादा इटली में है। तो भारत की अगर बात करते हैं तो टूरिज्म में भारत का कोई मुकाबला इसलिए नहीं है क्योंकि आपको सारे मजे भारत में मिल जाएंगे। जो हमारे सात फिजियोग्राफिक डिविजन्स हैं, हिमालय आ जाता है, वेस्टर्न ईस्टर्न घाट्स आ जाते हैं, कोस्ट लाइन आ जाती है, डेजर्ट आ जाता है भारत में, जो थार डेजर्ट, इकलौता डेजर्ट, ऊपर चले जाइए तो लद्दाख, ग्रेट प्लेन्स आ जाते हैं, पेनिनसुलर इंडिया आ जाता है। ये जो फिजियोग्राफिक डिवीजन है ना, ये आपको कहीं पे नहीं मिलेंगे। भारत में दस हजार सात सौ साठ, तीन सौ साठ नदियां हैं। आपको पता है भारत एक ब्लेस्ड नेशन है, इतनी सारी नदियां यहाँ पे बह रही हैं भारत में। मतलब वही कह रहे हैं ना, पूरी दुनिया का मजा आपको तो टूरिज्म में तो ताजमहल में भारत सबसे ज्यादा टूरिज्म, सबसे ज्यादा ताजमहल में टूरिस्ट आते हैं। शहर की बात करें तो जयपुर सबसे ज्यादा ये शोकेस कर सकता है। अभी आएंगे जितने भी गेस्ट हैं सब घूमेंगे, सब भारतीय पकवानों का लुत्फ उठाएंगे। हम अपनी सॉफ्ट पावर दिखा सकते हैं। सॉफ्ट पावर की बात करें तो भाई डिजिटल रेवोल्यूशन से हम कैसे पूछे रहे भाई, ये जो नंदन नीलकनी लेके आए थे, आधार को हर एक चीज से लिंक कर दिया। अभी जो डिजिटल समझ लीजिए कि ये जो डिजिटल रेवोल्यूशन है ये भारत के लिए तो बहुत जबरदस्त है ही है, साथ ही साथ दुनिया के लिए भी बहुत ज्यादा जबरदस्त है। ठीक है, हम सर्विस सेक्टर को पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट करते हैं। हम सबसे ज्यादा हमारा सर्विस एग्रीकल्चर है, पर सर्विस सेक्टर भी बहुत बड़ी बड़ी IT industries के जो मालिक बन के बैठे हैं वो कौन है? वो इंडियंस हैं, समझ रहे हो। फिर उसके बाद जिस तरीके से हमने कोविड को हैंडल किया, चाइना की वैक्सीन उतना अच्छा तो काम किया नहीं, लेकिन हमारी वैक्सीन ने कमाल किया। हमारी वैक्सीन ने वाकई में, और हमने बहुत सारे देशों में अपनी वैक्सीन को भेजा भी। साथ ही साथ जो ग्रीन ट्रांजिशन स्पेस, जैसे हाई-, ग्रीन हाइड्रोजन, और जिस तरीके से हम रिन्यूएबल एनर्जी पे भी काम कर रहे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन देशों का सहयोग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चाइना की अगर बात करें, चाइना तो खफा है, लेकिन फिर भी लिथियम अभी हम चाइना से ही लेते हैं, अफ्रीका से लेते हैं। अफ्रीका को इसीलिए भारत इसमें एडवोकेट करने वाला है, क्योंकि कई बार <clears throat> अफ्रीका के बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनसे हमको तगड़े मिनरल्स जो हैं वो मिल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास अभी लिथियम के रिजर्व्स तो है नहीं। ग्रीन एनर्जी की बात करें तो उसमें भी भारत जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। साथ ही साथ भारत की जो इकोनॉमी है, इस समय भारत की इकोनॉमी बहुत अच्छे से आगे बढ़ रही है। और अगर आप कंपेयर करो पूरी दुनिया से तो भारत एक बड़ा मार्केट है, भारत हमेशा से एक बड़ा मार्केट रहेगा। इसीलिए अमेरिका और जितने भी जो नेशंस है वो कहते हैं भारत की इकोनॉमी को खोलो, लेकिन भारत अपनी इकोनॉमी को खोलेगा तो सब डंप करेंगे अपने प्रोडक्ट, आरसीईपी से, इसीलिए भारत बाहर हुआ। तो अगर आप देखोगे तो भारत एक बड़ी इकोनॉमी है और भारत इस समय देखो, ये तो बिल्कुल पक्की बात है कि 2030 आते आते भारत दुनिया की चौथी बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा। हालांकि मैं मानता हूं कि जब तक पर कैपिटा इनकम नहीं बढ़ती है तब तक मतलब नहीं है, बट फिर भी ये ग्लोबल प्लेयर्स के लिए ग्लोबली ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि we live in globalised world. तो इसीलिए जितना ज्यादा भारत स्टेबल रहेगा उतना ही ज्यादा डेवलपमेंट हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है ग्लोबल साउथ की भारत बात बार बार, बार बात कर रहा है, ठीक है। ग्लोबल साउथ की भारत बार बार बात करता है और ये इसीलिए बात करता है कि इनकी आवाज तो सुनो। देखिए भारत यहां, देखिए चाइना कहता है कि हम रिप्रेजेंटेशन करते हैं, लेकिन चाइना अगर एशिया का या ग्लोबल साउथ का रिप्रेजेंटेशन कर रहा है तो चाइना बदतमीजी कर रहा है। चाइना इन देशों को, ये जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन है, इनको अपनी जूती पे रखता है, लेकिन भारत ऐसा नहीं है। भारत प्यार से ट्रीट कर रहा है। भारत कह रहा है कि भाई तुम्हारी प्रॉब्लम हम सुनेंगे, टेंशन नहीं है, वर्ल्ड लेवल पे सुनेंगे। तो भारत एक तरीके से जो ग्लोबल साउथ है, ठीक है, और ग्लोबल नॉर्थ, उम्मीद जगी है। तो इसीलिए G 20 इन सब मायनों में अगर बात करते हैं ना, तो भारत बहुत ही important रोल प्ले करेगा और भारत के लिए G 20 बहुत ज्यादा important है क्योंकि पूरी दुनिया यहां पे जुट रही है। तो बहुत सारी चीजों पे बात होगी, एक एक चीज पे बात होगी, रशिया यूक्रेन वॉर पे भी बात होगी। आपको क्या लगता है? बाकी अगर कुछ पॉइंट्स मैंने मिस किया तो आप मुझे जरूर बताएं। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। Thank you so much.